अशरफपुर बरवा में एक विद्युत सब स्टेशन बनवाने का हमने कार्य किया है। इल्फातगंज में विद्युत सब स्टेशन जो बन रहा था, पूरा नहीं था, उसको पूरा करा कर चालू कराने का काम किया। सेनपुर में एक सब स्टेशन पहले चालू था, बन रहा था, लेकिन पूरा नहीं हो पाया था, उसको पूरा कराने का काम किया।
मित्रों, मैं कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी की जब से सरकार बनी है, कोई भी ट्रांसफार्मर बदलवाने जब जाता था तो पहले गांव में चंदा इकट्ठा होता था, रस्सी और वहां से मजदूर इकट्ठा होते थे और तब कहीं पंद्रह दिन बाद ट्रांसफार्मर बदला जाता था। आज उत्तर प्रदेश के ऊर्जा मंत्री माननीय श्रीकांत शर्मा जी के नेतृत्व में जो सरकार, जो विभाग चल रहा है, आप एक बार ही टेलीफोन करेंगे उस नंबर पर और उसके बाद 24 घंटे में आपके यहाँ मुफ्त में बिना किसी खर्चे के ट्रांसफार्मर बदले जा रहे हैं। बिजली निर्बाध रूप से इतने विपरीत मौसम के बावजूद भी बिजली, बिजली निर्बाध रूप से सारे क्षेत्रों में, गांव में 18 घंटा, शहरों तहसील केंद्रों पर 20 घंटा तथा इसके अलावा जिला केंद्रों पर 24 घंटा बिजली मुहैया कराई जा रही। ये उत्तर प्रदेश सरकार की इससे बड़ी उपलब्धि और क्या कही जाएगी। पहले तो सरकारें थीं अपने अलग-अलग जिलों में अलग-अलग महत्वपूर्ण जगहों पर केवल बिजली दिया करती थीं और जनपदों में बिजली के लिए किसान, वहां के नौजवान, वहां के छात्र हमेशा महरूम हुआ करते थे, लेकिन वहां उनके पास कोई व्यवस्था नहीं हुआ करती थी। लेकिन आज की परिस्थिति है, पूरे प्रदेश में जो भी व्यवस्था कहीं एक जिले के लागू है वही सारे प्रदेश में लागू है। ऐसी पारदर्शी सरकार चल रही है।
भीटी में हमने 25 लाख रुपए देकर एक बड़ा बारात घर बनवाने का काम किया। तमाम गांव में करीब 30 से 35 बारात घर विभिन्न गांव में हमने 11-11 लाख रुपए का बनवाने का काम किया। इस तरह से क्षेत्र में विकास के कार्य में हमने पूरा रुचि लिया और साथ ही साथ किसानों की आवाज़ को विधानसभा में उठाकर चार पोल का जो खंभा लगता है उसका मुआवजा पहले नहीं मिला करता था। हमने सरकार को मजबूर किया कि अब किसान के खेत में जहां चार खंभे का पोल गड़ेगा उसके जो सर्किल रेट है उसका पचासी फीसदी उसको मुआवजा भी नया देने का निर्णय दिलाने का काम किया है।
वो जो ये दावा कर रहे हैं कि अभी तक हमने हजारों लोगों को यहाँ पे सहायता दिलवाई, राशि दिलवाई, मैं कहना चाहता हूँ मुफ्त का राशन उत्तर प्रदेश की सरकार दे रही है। मुफ्त में अभी तक किसानों के लिए सबसे पहली बार किसान सम्मान निधि की योजना उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार के योजना से ये पूरे सारे किसान आच्छादित हो रहे हैं। इतना ही नहीं कहना चाहूँगा, अब तक के बेसिक शिक्षा के जो काम होते थे, हमारे आज बच्चे कॉन्वेंट में स्कूल, कॉन्वेंट स्कूल के बराबर प्राथमिक विद्यालय में जाने वाले बच्चे, गरीबों के बच्चे, गरीबों के छात्र आज अपने में एक हौसला बढ़ा करके छात्र स्कूल जा रहे हैं।